केंद्र सरकार ने अलग अलग राज्यों में रह रहे 75 कमजोर जनजातीय समूहों के लिए रोडमैप तैयार कर रहा है। केंद्रीय आदिवासी मामलों के मंत्री श्री Arjun Munda ने मीडिया को संबोधित करके बताया कि केंद्र सरकार ने देश के 18 राज्यों में फैले 28 लाख से अधिक कमजोर आदिवासियों तक पहुंचने का लक्ष्य रखा है। इसके लिए जनजातीय मामलों का मंत्रालय पीवीटीजी विकास मिशन के लिए एक रोडमैप तैयार कर रहा है। केंद्रीय बजट 2023-24 में कमजोर आदिवासियों के लिए प्रधानमंत्री पीवीटीजी विकास मिशन के लिए पंद्रह हजार करोड़ रुपए की राशि आवंटित की गई थी, जिसका उद्देश्य तीन वर्षों में इनके सामाजिक आर्थिक स्थितियों को विकसित करना है। सरकार अब यह देखने के लिए एक योजना पर काम कर रही है कि विभिन्न मंत्रालयों की मौजूदा विकास योजनाएं इन 75 विशेष रूप से कमजोर जनजातीय समूहों में से प्रत्येक की जरूरतों को कैसे पूरा कर सकती हैं, जो दूरदराज के जंगलों और पहाड़ों में रह रहे हैं। इन गांवों की संख्या बाईस हजार पाँच सौ चवालीस है। तेरह हजार पाँच सौ दस ऐसे गांव हैं जिनकी आबादी एक सौ लोगों से भी कम है। Arjun Munda ने कहा कि पीवीटीजीएस मिशन के तहत दूरदराज के गांवों में स्वच्छ पेयजल, स्वच्छता, शिक्षा, स्वास्थ्य, सड़क और दूरसंचार कनेक्टिविटी जैसी बुनियादी सुविधाओं में सुधार पर ध्यान केंद्रित करते हुए तीन साल में पंद्रह हजार करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। स्थायी आजीविका के अवसर विकसित किए जाएंगे। देश में एक लाख बारह हजार आदिवासी बहुल गांव हैं और केंद्र सरकार ने छत्तीस हजार गांवों को आदर्श गांव के रूप में विकसित करने का लक्ष्य रखा है। प्रत्येक पीवीटीजी समुदाय के लिए एक नोडल अधिकारी नियुक्त किया गया है और वे उनकी आवश्यकताओं को समझने के लिए उनके आवासों का दौरा कर रहे हैं। क्या आप जानते हैं, केंद्र सरकार ने पीवीटीजी समुदाय में भारत के कौन-कौन से आदिवासी समाज के लोगों को शामिल किया गया है? ये जानने के लिए अगले वीडियो को जरूर देखें और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।
इस तरह के और वीडियो देखने के लिए और aadiwasi चैनल को सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। इस तरह के और वीडियो देखने के लिए और aadiwasi चैनल को सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।